फ्रेंड्स ये तो हम सभी जानते हैं कि खुलकर हसना हमको बहुत सारी बिमारियों से छोटकारा दिला सकता है लेकिन फिर भी हम खुलकर हसना ही पाते अपने मन को मसोच कर रहे जाते हैं इसके पीछे कारण है हमारे पीले और बदरंग दात तो चलिए देखते हैं आज का ये वीडियो जो आपके बहुत काम का है नमस्से मैं हूँ सचिन गोयल और लोग कल्यान के लिए चलाए जारे इस कारेकरम में आपका स्वागत करता हूँ जी हाँ दोस्तों आपको शायद मालूम नहीं है लेकिन आपके घर में ही रखी हुई बहुत कॉमन और बहुत सस्ती रसोई की चीजों को यूज करके आप अपने दात मोतियों जैसे सफेद और सुन्दर बना सकते हैं चलिए मेरे साथ इसे बना कर यूज कीजिए और देखिए इसका कमाल। इसके लिए आपको ये करना है कि अपनी डेली लाइफ में नीबू काम में लेने के बाद इसके चिलकों को काट कर हल्की दूप में सुखा लेना है। जब ये चिलके आट-दस दिनों में अच्छी तरह सूख जाएंगे तो इस तरह के दिखने लगेंगे। अब आपको इन सूखे हुए चिलकों को मिक्सी में पीस कर पाउडर बना लेना है। फिर इसको इस तरह चान लेना हैं जिससे हमको एकदम बारीक पाउडर मिल जाएगा। अब हम नीबू के चिलकों के इस पाउडर की तीन चमच एक कटोरी में ले लेंगे और इसमें हम डालेंगे एक चमच नमक और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यह हमारा दात सफेद करने का नुस्खा बनकर तयार हो गया है। अब आप इसको यूज कैसे और कप करेंगे। दोस्तों आपको इस नुस्खे को पाउडर वाले दंतमंजन यानि टूथ पाउडर की तरह रोजाना सुबह-सुबह यूज करना है। आप इसको ब्रश करने के पहले भी यूज कर सकते हैं और ब्रश करने के बाद भी यूज कर सकते हैं। मेरे चैनल सचिन गोयल को सब्स्राइब कीजिये